हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आवर चैनल एजे मेडिसिन्स मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ फिर से आ जिरो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है रीफा गट 400 mg टेबलेट रीफा गट 400 mg टेबलेट के मैं आपको यूज डोज बेनिफिट साइड इफेक्ट सब कुछ बताऊंगा आपने रिये इस चैनल पे अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब वीडियो कर जल्द पहुंच जाए तो चलिए देर नागर के हम वीडियो को सुरू करते हैं रीफा गट 400 mg टेबलेट एक एंटिबायोटिक दवा है जिसका इस्तेमाल मोख्य रोप से IBS यानि irritable bowel syndrome की problem होने पर इसे यूज किया आता है इसके साथ साथ और किन condition में इसे यूज किया आता है और किन लोगों को ये यूज नहीं करना चाहिए मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा उससे पहले मैं आपको दिखाता हूं इसकी packaging आप स्क्रीन पर देख रह रिफाकसी में चाल समझें चलिए दोस्तों मैं बदाता हूं इसे किन condition में यूज किया आता है दोस्तों किसी को गंबीर दस्त हो रहा हो बार-बार पतले दस्त हो तो उस condition में इसका इस्तेमाल किया आता है या पिर किसी को हेपेटिक इनसेफ लोपेथी की प्रॉब्लम जिन लोगों को होती है उस कंडिसन में भी इसका इस्तेमाल किया आता है चलिए दोस्तो हमें बदाता हूँ इसे यूज करने का सही तरीका यानि इसके डोज दोस्तो इस टेबलेट का इस्तेमाल 7 साल से 14 साल के बच्चों में आधी टेबलेट सुबह आधी टेबलेट साम को खाना खाने के बाद और जिन लोगों की उमर 14 से उपर है वो एक टेबलेट सुबह एक टेबलेट साम को खाना खाने के बाद लेंगे दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज करना चाहते हैं उसके साइड इफेक्ट हमें मालूम होने चाहिए साथ-साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिखके पो सकते हो मैं उसका जवाब जरूर दूँगा हो सकता है थोड़ा लेट रिप्लाई आए लेकिन मैं जवाब जरूर दूँगा दोस्तों मेरे पास इंस्टा पे भी बहुत मैशेज आते हैं लेकिन इंस्टा पे वो हेलो हाय लिखते हैं तो मैं आपको बता दूँ आप हेलो हाय ना लिखे डारेक्ट अपनी प्रॉब्लम लिख दें जबभी मेरे को वक्त मिलेगा मैं उसका रिपलाई कर दूंगा चलिए दोस्तों हम मैं बताता हूँ किन लोगों को अपनी मर्जी से इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जो महिला गर्वती हो वो अपनी मर्जी से इसका इस्तेमाल ना करें या फिर जो महिला अपने बच्चे को इस्तनपान कराती हैं, वो भी अपनी मर्जी से इसका इस्तेमाल ना करें, या फिर 7 साल से कम उमर के बच्चों को ये टैबलेट ना दें, अगर ये लोग यूज करना चाहते हैं, तो पहले डॉक्टर की सला लें, उसके बाद इस्तेमाल कर सकते हैं, चलिए अब मैं बताता हूँ इससे होने वाले बेनिफिट्स, दोस्तों किसी को काफी समय से दस्त हो रहा है, पतले दस्त हो रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा परेसान हो गए है, तो मैं आपको बता दूँ जब आप इस टैबलेट को इस्तेमाल करोगे, तो आप बज़े से उन्हें काफी प्रोब्लम का सामना करना पड़ता है, तो मैं आपको बता दूँ यह आई-बी-एस की प्रोब्लम भी ठीक कर देता है, और जिन लोगों को हैवेटिक एंसे फ्लोपेथी की प्रोब्लम हो जाती है, इसमें क्या होता है कि यह दिमाग से जुड़ा कर पाते हैं, कई बार बहुत ज़्यादा प्रोब्लम होती है, तो पेसेंट को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, तो उस कंडिशन में अगर इसे दिया जाए, तो यह बहुत ही जल्दी उसे रिकबर कर लेता है, चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ इससे होने वाले साइड डिफेक्ट, दोस्तों टैबलेट लेने के बाद अगर आपको चक्कर आने लगे, तो समझ लीजी आपको यह सोट नहीं हो रहा, या फिर आपके सिर में तेज दर्दों लगे, तो भी आप समझ सकते हो कि आपको यह सोट नहीं हो रहा, या फिर आपको बहुत तेज बुखा करता हूं ताकि आप लोगों का समय बचा सकूं और आसान भासा में वीडियो लाता हूं ताकि सब तक पहुंच सकूं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही कल फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तक तक के लिए मुझे इजाज़ा देजिए गुडबाई